पीजी सेमिस्टर थार्ड और टॉपिक है महात्मा गांधी और उनके अहिंसा सम्मन्धी विचार गांधियन आइडियोलोजी और अहिंसा जॉक्टर बीपी बर्मा ने लिखा है गांधी जी एक उच्च कोटी के रास्ट्रिय नेता पैगंबर और शिक्छक थे उन्होंने समाज के पुनर निर्मान और मनुश्य के उत्थान के लिए कुछ मौलिक विचारों पर बल दिया इस रूप में उनको नैतिक और राजनितिक बिचारक माना जाता है परन्तु शंकराचारे या जर्मन फिलोसफर कांट की तरह वे उच्च कोटी के तत्वित्ता फिलोसफर नहीं थे वे बास्तम में माहत्मा बुद्ध और सुकराथ की तरह थे जो सत्यों के सम्मंध में प्रियोग करते थे और उनका प्रिचार करते थे उनकी महता इस बात में छिपी थी कि उनका उचा चरित्र था उन्हों देश को राजनितिक और नैतिक नित्रित्व प्रदान किया उन्होंने अपनी आत्मा में कुछ बाते अनुहब की और उनका संदेश देश को दिया उन्होंने स्वेम यह माना कि मैंने कोई नयावाद या धर्मन नहीं चलाया है 1936 इसवी में सामली में गांधी सेवा संग के सदस्यों के सामने भाषन करते हुए गांधी जी ने स्वेम कहा गांधी बाद नाम की कोई चीज नहीं है और ना ही अपने पीछे मैं कोई ऐसा संप्रदाय छोड़ जाना चाहता हूँ मैं कदापी यह दावा नहीं करता कि मैंने किनी नए सिध्धानतों को जर्म दिया है मैंने तो अपनी निजी तरीके से शास्वत सत्यों को द्यानिक जीवन और उसकी समस्या पर लागू करने का फ्रियत्नम मात्र किया है मैंने तो संपतिया पनाई है और जिन परिमानों पर पहुँचा हूँ वे अंतिम नहीं है मैं उन्हें कल भी बदल सकता हूँ, मुझे संसार को कुछ भी नया नहीं सिखाना है सत्य और अहिंसा इतने ही पुराने हैं जितनी किस देश की पहारियां है मैंने केवल ब्यापकाधार पर सत्य और अहिंसा के शेत्रों में अपनी शक्ती के इंसार परिक्षा करने का यतन किया है मैंने दर्शन जिसे आपने गांधिवाद का नाम दिया है सत्य और अहिंसा में नहीं थे आप इसे गांधिवाद के नाम से ना पुकारें क्योंकि इसमें कोई बाद तो है ही नहीं गांधी जी एक धार्मिक व्यक्ति थे उनका धर्म हिंदू धर्म तक ही सिमित नहीं था बलकि इनमें सभी धर्मों के नैतिक सिध्धान्त शामिल थे वे कहते थे कि राजनिती और धर्म दोनों एक ही वस्तू के दो पहलू हैं उनके धर्म नहीं उन्हें राजनिती में खींच लिया था उनके धर्म का अधार सत्य और अहिंसा था वे राजनिती को सत्य और अहिंसा के नसार ही चलाना चाहते थे डॉक्टर परमात्मा शरन के अंसार गांधी जी की महता इसी में है कि उन्होंने कुटिल राजनिती को शुद्ध किया तथा उसे बर्तमान युक की कुटनिती से उचा उठा कर धर्म निती के अस्तर पर पहुँचा दिया गांधी जी ने धर्म का प्रयोग सवी शेत्रों में किया वे इस कारण अच्छे उद्धेश की सिद्धी के लिए अच्छे साधनों पर बल देते थे गांधी जी कहते थे कि मेरे धर्म में मुझे राजनिती में धकेल दिया है वे कहते थे कि यदि मैं राजनिती में भाग लेता हूँ तो केवल इसलिए कि राजनिती हमें साप की कुंडली की तरह चारो और घेरे हुए है हम कोशिस करके भी उस गेरे से बाहर नहीं आ सकते इसलिए मैं सांप से लड़ना चाहता हूँ चुकि गांधी जी राजनिती को सत्य और अहिंसा के आधार पर चलाना चाहते थे इसलिए जिस समय भी उनके सत्यागरह में हिंसा का समय वेश हुआ उन्होंने अपने सत्यागरह को अस्थगित कर दिया हाव हाउस ने कुछ हद तक गांधी जी की शिक्षाओं को सुची वद्द करने का यतनी किया उनके मतानुसार अहिंसा किसी को हानी नहीं पहुचाना का अभी प्राय है असीम प्रेम यह सबसे बरा नियम है केवल इसी के द्वारा ही मानब जाती को बचाया जा सकता है अहिंसा और सत्य एक दूसरे से अभिन्य हैं दोनों एक दूसरे की पोर्व कल्पना करते हैं अहिंसा का पालन करने वाला व्यक्ति किसी भी अंग्रेज को मन, कर्म और वानी से हानी नहीं पहुचाना चाहता है। गांधी जी पुनह कहते थे कि बास्तम में अहिंसा की अगनी परिक्षाया है कि जब हिंसक बनने के लिए व्यंकर्तम उत्तेजना का अपसर मौजूद हो तब भी आदमी अहिंसक रिती से सोचे, बोले और आचरन करे। वे कहते थे आहिंसा क्रूर से क्रूर व्यक्ति का भी हिर्दय पिघला सकती है। कि नए स्वाराज की अगर कलपना की बात करें तो यह स्वाराज गांधी जी की कलपना गांधी की ही पुच्स तक हिंद स्वाराज में की गई है। 1915 में उन्होंने स्वाराज की परिभाशा इंस्रप्तों में की थी। स्वाराज से मेरा अभिप्राए भारत की उस सरकार से है जो इस्त्री, पुरुष, वासी, आधिवासी किसी का भेद किये बिना ऐसी वालिक जनता के बहमत से बनी हो जो राज्जी को अपना श्रम देते हो और जिनोंने मतदाता सुची में स्वेम अपना दर्ज करा लिया हो मुझे आशा है स्वाराज थोरे से लोगों के सत्याग्रा करने से नहीं आएगा बलकि स्वाराज तब होगा जब सभी में इतनी सामर्था आजाए कि वे सत्ता का दुरुपयोग होने पर सत्ता धिकारियों का विरोध कर सके दूसरे शब्दों में स्वाराज की प्राप्टी तब होगी जब जनता को इतना शिक्षित कर दिया जाए कि वह सत्ता का संतुलन और नियंत्रन कर सके अहिंसात्मक राज्जी की कल्पना गांधी जी राज्जी को साध्य नहीं मानते थे बलकि इसको जनता की भलाई के लिए एक साधन मानते थे इसलिए वे हीगल के इस विचार को नहीं मानते थे कि राज्जी मानब संगठन का अंतिम लक्ष है और या नैतिकता से उपर है वे मुसोलिनी के सिध्धान्त को भी नहीं मानने को तयार थे, कि राज्य सब के उपर है और राज्य के बाहर कुछ भी नहीं और राज्य के विरोध्य भी कुछ भी नहीं वे राज्जी को सबसे उच्या रूप भी मानने को तयार नहीं थे, वे तो राज्जी को जनता की अधिक से अधिक भलाई के लिए एक साधन मात्र मानते थे, वे राज्जी को कोई विशेईस पवित्र संस्था भी मानने को तयार नहीं थे, यद दफी वे स्वेम कानून को मा आनने वाले नागरीक थे परंतु वे अत्याचारी कानूनों के विर्ध वेक्ती की अहिंसात्मक धंग से विरोध करने की आज्या भी देते थे। विश्वास नहीं रखते थे जो व्यक्ती की हर हालत में राज्य के आदोईशों के पालन पर जोड़ देता है। वे अहिंसात्मक राज्य में अन्याय तथा आकर्मन के विरुध प्रती रक्षा का पुर्ण विकिंद्री करना चाहते थे। वे ग्रामों और प्रतेइक नागरीक को सारे संसार से अपनी सुतंत्रता की रक्षा के लिए समर्थ बनाना चाहते थे। वे अहिंसात्मक सेना के पक्ष में थे धन्यवाद